बॉलीवूड और टीवी शोज की नीज चाहिए तो सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें लेटिस नीज सबसे पहले पाने के लिए बिग बोस की घर्मिन कंटेसंस के साथ ऐसे बहुत सारे किस्से होते हैं जो इनके जहन में बैट से जाते हैं और वो उन्हें कभी फूला नहीं चाहते क्योंकि कही न कहीं उनकी उसमें खुशी चिपी होती है और ऐसा ही एक किस्सा बताया है रश्मी देसाई ने रश्मी देसाई ने बाहर गार्डिन एरिया में बैटा अपने सभी दोस्तों को बताया कि मेरी यहां की जर्नी में अब तक का सबसे एपिक सीन क्या था सबसे हिस्टोरिकल चीज़ वो थी जब मैंने सिधार्ट पे चाय पेकी थी रश्मी ने बताया कि वहाँ पर शेफाली जर्रीवाला सिधार्ट की तरफ से बोलने की कुशिश कर रही थी बट एट अट मुमेंट शी वोस वक्त पे उसकी वो सिचुएशन ठीक नहीं थी कि वो सिधार्ट को सपोर्ट करके मेरे खिलाफ बोले एक बार हुआ ये कि यहाँ पर शेफाली सिधार्ट और वो बगगा बैठे हुए थे बाते कर रही होते हैं और तब ही यहाँ पर बात हो जाती है तो शेफाली सरी वाला अपना एक्स्प्रेशन देती हुई नजर आती है और कहती है कि वो फ्लिप नहीं था वो स्विच था इस पर शैनाज ने पता उसे क्या का कि बेटा इनी चीजों के लिए मुझे फिलिपर ही बोलते हैं और तेरा वो फिलिप था, स्विच नहीं था और सच में यार उस टाइम पर ऐसा हुआ था कि मुझे बड़ी जोर की हसी आरित मुझे लगा कि आज़र निकल जाना ही बेटर होगा और मैं बाहर से चली गई सच में बहुत ये भयंकर वाला सीन था वो, हस्टोरिकर मिग बोस के स्टेड़ी सीजन के और भी कई टेड़ी खबर यूँ ही जाननी के लिए बनी रहे हैं हमारी साथ सब्सक्राइब करे हमारा चैनल ऐसी ही लेटेस्ट और इंट्रस्टिंग न्यूस के लिए